Welcome to education world. एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल education world में। यूपी बोर्ड और मदरसा बोर्ड की इंग्लिश की क्लासें चल रही हैं। यूपी बोर्ड और मदरसा बोर्ड की इंग्लिश सेम होती है, पोइट्री हमारी चल रही है और प्रोज की हमारी क्लासें कंप्लीट हो चुकी हैं। ये हमारा दूसरा लेसन है और लेसन का नाम है the Psalm Of Life, यानी जीवन का स्रोत। और इस लेसन को एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो ने लिखा है। एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो का जन्म 1807 में हुआ था और इनकी मृत्यु अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। सबसे पहले हम एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो यानी पोइट के बारे में जानेंगे। अबाउट द पोइट, कवि के बारे में। The full name of Longfellow was Henry Wadsworth Longfellow. Longfellow का पूरा नाम हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्गफेलो था। He was an American poet, वे एक अमेरिकी कवि थे। He was very famous in the world, वे दुनिया में बहुत प्रसिद्ध थे। He worked as a teacher of modern languages at Harvard University. उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय में आधुनिक भाषाओं के शिक्षक के रूप में काम किया। Voices of the Night was his first collection of poems published in 1839. Voice of the Night अठारह सौ उनतालीस में प्रकाशित उनकी कविताओं का पहला संग्रह था। It included the Psalm of Life, Belfry of Bruce, the Golden Legend, Village Blacksmith, etc. इसमें the Psalm of Life, Belfry of Bruce, the Golden Legend, Village Blacksmith आदि शामिल थी। ये बात थी पोइट के बारे में यानी कवि के बारे में। अब हम सेंट्रल आइडिया पढ़ेंगे। Central idea of the poem, कविता का केंद्रीय विचार, यानी कवि इस कविता में क्या कहना चाह रहा है। The poem the Psalm of Life published in 1838 is a celebration of life, an earnest effort to see life in the right spiritual perspective. 1838 में प्रकाशित कविता the Psalm Of Life जीवन का उत्सव है, जीवन को सही आध्यात्मिक परिप्रेक्ष्य में देखने की पूरी कोशिश है। In the Psalm the Bible at some places human life has been referred to as something of little consequence. भजन बाइबल में कुछ स्थानों पर मानव जीवन को थोड़े से परिणाम के रूप में संदर्भित किया गया है। The poet does not agree with this view of the psalmist. भजनहार के इस दृष्टिकोण से कवि सहमत नहीं है। Life is not an empty dream, जीवन एक खाली सपना नहीं है। It is a serious reality, यह एक गंभीर वास्तविकता है। Death is not its ultimate object for soul is immortal. आत्मा के लिए मृत्यु इसकी अंतिम वस्तु नहीं है। Sorrow or joy is not its preordained way or aim. दुख या आनंद इसका पूर्व निर्धारित तरीका या उद्देश्य नहीं है। Our main duty in life is to work hard and progress day by day. जीवन में हमारा मुख्य कर्तव्य दिन प्रतिदिन कड़ी मेहनत और प्रगति करना है। In this short and temporary camp of life we should face the circumstances of life as a hero and not be driven this way or that way by them like helpless cattle. जीवन के इस छोटे और अस्थायी शिविर में हमें एक नायक के रूप में जीवन की परिस्थितियों का सामना करना चाहिए और इस तरह से या उनके द्वारा असहाय मवेशियों की तरह इस तरह से नहीं चलाया जाना चाहिए। We should give up idleness and start working hard to achieve success after success. हमें आलस्य छोड़ना चाहिए और सफलता के बाद सफलता प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। We should learn to labour hard and wait for the result. हमें कठिन परिश्रम करना चाहिए और परिणाम की प्रतीक्षा करनी चाहिए। ये हमारा सेंट्रल आइडिया है। अब इसके बाद जो कवि ने स्टेंजे लिखे हैं जिससे हमें इस सारी बात को समझाने की कोशिश की है, हम स्टेंजे पढ़ेंगे। पहला स्टेंजा हमारा है life is real, life is earnest and the grave is not its goal. जिंदगी एक वास्तविक सच्चाई है, जिंदगी एक गंभीर है और कब्र इसकी आखिरी मंजिल नहीं है। Dust thou art to dust returnest. तुम मिट्टी से बने हो और तुम्हें मिट्टी में वापस जाना है। It is not spoken of the soul. यह आत्मा के लिए नहीं कहा गया है क्योंकि आत्मा अमर होती है और शरीर मिट जाता है, इसलिए शरीर को कहा गया है कि तुम मिट्टी से बने हो और तुम्हें मिट्टी में ही वापस जाना है। सेकंड स्टेंजा हमारा है not enjoyment and not sorrow is our destined end or way. न सुख न दुख हमारी किस्मत का अंत है और ना ही ये हमारा रास्ता है। But to act that each tomorrow finds us rather than today. मगर हमें काम करते रहना चाहिए कि हर एक कल हम अपने आप को आज से आगे बढ़ा पाएं। तीसरा हमारा स्टेंजा है In the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb driven cattle, be a hero in the strife. दुनिया के विशाल युद्ध के मैदान में, जीवन के पड़ाव में हाँके हुए पशुओं की तरह मत बनो, संघर्ष में एक नायक बनो। चौथा और हमारा लास्ट स्टेंजा इसमें है, let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labour and to wait. तो चलो अब काम करने के लिए खड़े होते हैं, दिल के साथ किसी भी किस्मत के लिए। अब हमें हासिल करना है, पीछा करना है, मेहनत करना और इंतजार करना सीखना चाहिए। दोस्तों ये हमारा लेसन कंप्लीट हो चुका है, द Psalm Of Life. आज के हमारे दो क्वेश्चन हैं, क्वेश्चन बाय education world. पहला क्वेश्चन हमारा है, what is the name of the lesson and its poet. पाठ और उसके कवि का क्या नाम है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, write any one stanza from the poem. कविता से किसी एक स्टेंजा को लिखें। इन दोनों ही क्वेश्चन का आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो स्टूडेंट 10th क्लास में हैं उन्हें शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.